हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है Force. लास्ट वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया था कि इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर का नाम है force and laws of motion. First video में हम Force के बारे में एक्सप्लेन करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम laws of motion के बारे में एक्सप्लेन करेंगे। तो आज स्टार्ट करते हैं Force. सबसे पहले देखते हैं कि Force होता क्या है। जैसा कि हम जानते हैं कि force is a push और पुल। जब किसी बॉडी को हम धक्का देते हैं या उसे खींचते हैं तो इसे हम Force कहते हैं। लेकिन यहाँ पर हम थोड़ी सी स्टैंडर्ड डिफिनीशन देखते हैं। Force एक टाइप का पुश और पुल होता है जिसकी वजह से कोई बॉडी रेस्ट से मोशन में हो जाती है, मोशन से रेस्ट में हो जाती है, मोशन के डायरेक्शन को चेंज कर देती है या फिर किसी बॉडी के शेप एंड साइज को चेंज कर देती है या चेंज करने की कोशिश करती है। मैंने जितने भी टर्म्स बोले, rest to motion, motion to rest, direction of motion, shape and size, ये सबको वो चेंज करती है या चेंज करने की कोशिश करती है, इसे कहते हैं Force. जैसा कि हमें फिगर में दिख रहा है कि किसी बॉडी को हम पुश कर रहे हैं या पुल कर रहे हैं तो इसे हम कहेंगे Force. लेकिन पुश और पुल करने से होता क्या है, कोई बॉडी रेस्ट से मोशन में हो जाती है, मोशन से रेस्ट में हो जाती है। अगर वो मोशन में ही कंटिन्यू रहती है तो उसका डायरेक्शन चेंज हो सकता है या फिर उस बॉडी का शेप एंड साइज चेंज हो जाता है। और अगर चेंज नहीं भी होता है तो एटलीस्ट कोशिश तो करता है। तो अगर कोशिश भी करते हैं इसे भी हम कहेंगे Force. तो किसी बॉडी पे Force लग रहा है तो उसका इम्पैक्ट हमें दिखे ये ज़रूरी नहीं है, अगर हमने कोशिश भी किया तो उसे भी हम कहते हैं force. Force is a vector quantity. Force के पास मैग्नीट्यूड भी होता है और उसका डायरेक्शन भी होता है, तो हम कह सकते हैं कि force is a vector quantity. SI unit of force is newton and CGS unit of force is dyne. हमारा नेक्स्ट टॉपिक है इफेक्ट ऑफ Force. Force के क्या-क्या इफेक्ट होते हैं। Force के इफेक्ट में हम ऑलरेडी डिफिनीशन में पढ़ चुके हैं कि Force के क्या-क्या इफेक्ट होते हैं। Force लगाने से कोई बॉडी रेस्ट से मोशन में या मोशन से रेस्ट में कन्वर्ट हो जाता है। Force लगाने से किसी बॉडी का साइज चेंज हो सकता है। Force लगाने से किसी बॉडी का शेप चेंज हो सकता है। Force लगाने से किसी बॉडी की स्पीड चेंज हो सकती है। स्पीड चेंज होने का मतलब उस बॉडी में एक्सेलरेशन होना, और जब भी किसी बॉडी में एक्सेलरेशन होता है इसका मतलब उस पर कहीं ना कहीं Force लगा होता है। इसके बारे में हम न्यूटन सेकेंड लॉ में बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। इसके साथ ही साथ Force किसी बॉडी के मोशन के डायरेक्शन को भी चेंज करता है।
Example के लिए हम देखते हैं कि अगर ग्राउंड में कोई दो बॉडी है, एक फुटबॉल है और एक बहुत बड़ा सा स्टोन है, दोनों को हम सेम Force से किक करते हैं। जब हम फुटबॉल पे किक करते हैं तो बहुत ईजिली वो रोल करने लगता है, जबकि स्टोन अपनी जगह से हिलता भी नहीं है। दोनों में हम डिफरेंस देखते हैं, दोनों पे हमने सेम Force अप्लाई किया, लेकिन फुटबॉल रोल करने लगा, स्टोन रोल नहीं किया। लेकिन दोनों ही केस में हम बोलेंगे कि यस, हमने Force लगाया। क्यों? Force लगाने से मैटर नहीं करता कि उसका इम्पैक्ट दिखे, जरूरी नहीं कि हमने Force लगाया तो बॉडी मोशन करे, लेकिन दोनों ही केस में हम कहेंगे कि Force लगेगा, एटलीस्ट बॉडी का स्टेट चेंज हो या न हो, हमने कोशिश किया, इसे कहेंगे Force. अब हम देखते हैं classification of force. Force को हम दो पार्ट में क्लासीफाई कर सकते हैं, एक होता है contact Force और दूसरा होता है non contact force. First type का Force है contact Force. किसी भी दो ऑब्जेक्ट के बीच में एक्चुअल फिजिकल contact के द्वारा जो Force लगता है उसे कहते हैं हम contact Force. मतलब contact Force में दोनों बॉडी के बीच contact होना जरूरी है। अगर वो दोनों बॉडी के बीच में contact नहीं हो रहा है, उस तरह के Force को हम कहते हैं Non contact Force. यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं contact Force, मतलब यहाँ पर दोनों बॉडी के बीच में contact होना बिल्कुल जरूरी है। Example के लिए अगर हम किसी स्प्रिंग को स्ट्रेच कर रहे हैं, किसी फुटबॉल को किक कर रहे हैं, किसी वॉल को हम धक्का दे रहे हैं, और इस तरह के मैंने जितने भी example बताए, इसमें हमें बॉडी के ऊपर Force लगाने के लिए contact की ज़रूरत हो रही है। इन सारे Force को हम कहते हैं contact Force. यहाँ पर हम कुछ contact Force के example देखते हैं। Muscular force, mechanical force, applied force, frictional force, tension force, normal force, all are the contact force. जब हम Force अपने मसल के द्वारा लगाते हैं उसे हम कहते हैं मस्कुलर Force. जब Force किसी मशीन के द्वारा लगाते हैं उसे कहते हैं मैकेनिकल Force. इसी तरीके से किसी मशीन पे अगर हम Force अप्लाई कर रहे हैं इसे कहते हैं अप्लाइड Force. फ्रिक्शनल Force, जिसके बारे में हम डिटेल्स में बाद में देखेंगे फ्रिक्शनल Force क्या होता है। इसके बाद होता है टेंशन Force, जो स्ट्रिंग या रोप में जो Force लगता है, किसी चीज़ को अगर स्ट्रिंग से स्ट्रेच करके उसे हम खींच रहे हैं तो उस स्ट्रिंग में जो Force लगता है उसे कहते हैं टेंशन Force. और एक होता है नॉर्मल Force. नॉर्मल अगर किसी सरफेस के जो परपेंडिकुलर Force लगता है उसे कहते हैं हम नॉर्मल Force. ये सारे ही Force contact Force होते हैं। अब हम पढ़ते हैं non contact force. Non contact force को हम action at a distance force भी कहते हैं। जैसा कि मैंने बताया है कि दो बॉडी के बीच में एक्चुअल फिजिकल contact के द्वारा जो Force लगता है उसे कहते हैं contact Force. इसी के रिवर्स अगर दो बॉडी एक स्पेसिफिक डिस्टेंस पर होता है, मतलब दोनों बॉडी के बीच में कोई फिजिकल contact नहीं होता है, दोनों बॉडी एक दूसरे को टच नहीं करता है, फिर भी एक दूसरे के ऊपर Force लगाता है, इस तरह के Force को हम कहते हैं Non contact Force.
इसमें दो बॉडी एक दूसरे से स्पेसिफिक डिस्टेंस पर होते हैं, फिर भी एक दूसरे के ऊपर एक्शन परफॉर्म करते हैं, इसलिए इस Force को हम action at a distance force भी कहते हैं। Gravitational force, electrostatic force and magnetic force all are non contact force. Gravitational force के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। हम मैग्नेटिक Force का example देखते हैं। अगर हमारे पास एक मैग्नेट रखा है और दूसरे मैग्नेट को हम उसके नज़दीक लाते हैं तो उनके बीच में या तो अट्रैक्शन होगा या फिर रिपल्सन होगा। दोनों ही केस में हम देखते हैं कि दोनों के बीच में एक Force लगता है, जिस Force को हम कहते हैं मैग्नेटिक Force. यहाँ पर हम देखते हैं कि दोनों मैग्नेट एक दूसरे से स्पेसिफिक डिस्टेंस पर होते हैं, फिर भी एक दूसरे को अट्रैक्ट या रिपेल करते हैं। इसका मतलब magnetic force is a non contact force. इसमें दोनों मैग्नेट के बीच में कोई भी फिजिकल contact नहीं हुआ था। इलेक्ट्रोस्टैटिक Force होता है दो चार्ज के बीच में लगने वाला Force. हम इसे एक example से समझते हैं। हम सबने एक एक्सपेरिमेंट किया था कि जब हम ड्राई हेयर में कॉम्ब को रब करते हैं और उसके नियर में छोटे-छोटे पेपर के टुकड़े को उसके नज़दीक लाते हैं, उस केस में जो कॉम्ब था उन पेपर को अट्रैक्ट कर रहा था। अब अट्रैक्ट कर रहा था मतलब दोनों के बीच में एक Force लग रहा था, जबकि दोनों के बीच में कोई फिजिकल contact नहीं था। इसका कारण हम इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर में पढ़ेंगे कि ऐसा क्यों होता है, लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि दोनों के बीच में कोई फिजिकल contact नहीं था, फिर भी दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहा था। इस Force को हम कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक Force और ये Non contact Force होता है। इस तरह से हमने देखा कि ग्रेविटेशनल Force, इलेक्ट्रोस्टैटिक Force और magnetic force all are non contact force. तो स्टूडेंट्स, आज हमने सीखा force, contact force and non contact force. Next video में हम सीखेंगे balanced force and unbalanced force के बारे में।